हेलो गाइस, इस वीडियो हम डिस्कस करेंगे एक एसे जो लिखा है Vinay Dharwadekar ने। नाम है इस एसे का Some Contexts of Modern Indian Poetry, included है शिकागो रिव्यू 38 में। तो पहले जान लेते हैं हमारे इस इन राइटर के बारे में। सो Vinay Dharwadekar एक बहुत ही रिनाउंड स्कॉलर, ट्रांसलेटर और क्रिटिक हैं। इंडियन लिटरेचर में इनकी बहुत मान्यता है और इंडियन थिएटर में भी इनका बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन है। इन्होंने जे अपनी सारी लिटरेरी वर्क्स में ऐसी थीम्स और ऐसी चीज़ों को प्रेजेंट किया है जो इंडियन लिटरेचर के लिए एक बून है, एक आशीर्वाद है। ये पोइट्री, ड्रामा हो या परफॉर्मेंस हो, किसी भी चीज़ में, हर चीज़ में इनका कंट्रीब्यूशन सबसे अच्छा और सबसे फाइनेस्ट क्वालिटी का रहा है। Dharwadekar के जो जितने भी लिटरेरी वर्क होते हैं वो कल्चर और सोसाइटी से रिलेटेड होते हैं। ये बताते हैं कि कल्चर और सोसाइटी के एलिमेंट्स कैसे एक दूसरे को अफेक्ट करते हैं, कैसे ह्यूमन रिलेशनशिप्स को अफेक्ट करते हैं, कैसे हमारे लिटरेचर को अफेक्ट करते हैं। और तो और Dharwadekar जाने जाते हैं अपने ट्रांसलेशंस के लिए। इन्होंने बहुत सारे अलग-अलग काम को, अलग-अलग इंडियन वर्क्स को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है और ये ट्रांसलेशंस के द्वारा दूसरों को ये मौका दिया है कि वो भी पढ़ पाएँ अपने अलग भाषाओं के टेक्स्ट को इन अ ईजी और अपनी भाषा में, इन अ ईजी वे, सॉरी। ये अपने जो अपना, अ, राइटिंग्स होती हैं, अपनी ट्रांसलेशंस होती हैं, इनके थ्रू प्रमोट करते हैं इंडियन लिटरेचर को ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे, ग्लोबली प्रेजेंट करते हैं कि कैसे इंडियन कल्चर बहुत ही रिच है, बहुत ही ज़्यादा, अ, प्रोफाउंड है ऐसी चीज़ों से जो हर किसी को पढ़ना चाहिए। तो शुरू करते हैं अपनी इस, अपने इस एसे के साथ जिसका नाम है Some Contexts of Modern Indian Poetry. अभी हमारे Vinay Dharwadekar बताते हैं कि कैसे Modern Indian Poetry हिस्ट्री से रिलेटेड है, कैसे Modern Indian Poetry हमारी हिस्ट्री की वजह से, जो हमारा हिस्टोरिकल पास्ट है इंडिया का, उससे कितनी कनेक्टेड है। इंडिया की हिस्ट्री एक मल्टीपल लेयर्ड हिस्ट्री है जहाँ पे पोएट्स को इंस्पिरेशन की कमी नहीं है, क्योंकि इतना कुछ हुआ है, इतनी कुछ चीज़ें हुई हैं जिससे हमें इमेजिनेशन और इंस्पिरेशन मिलती है पोएट्स को अपना, अपने लिटरेरी वर्क्स लिखने के लिए। जनरली पोएट्स जो होते हैं हमारे और जितने भी, अ, लिटरेरी राइटर्स होते हैं वो ट्राई करते हैं पास्ट से अपने राइटिंग्स को रिलेट करने का, ताकि जब वो कुछ कंटेक्स्ट दे के लिखें तो उनके काम में एक डेप्थ आ जाए, एक ऐसा डीप मीनिंग आ जाए जो लोग पढ़ें तो उनको उस कंटेक्स्ट का मतलब ही समझ आए।
जैसे कि आप एज एन एग्जांपल ले सकते हैं, जितनी भी पोएम्स जो लिखी गई हैं इंडिया के स्ट्रगल के लिए, कि इंडिया ने इंडिपेंडेंस के टाइम पे कितना स्ट्रगल किया, क्या लोगों के इमोशन रहे, क्या सफरिंग थी उस टाइम के लोगों की, और वो पूरा जो एरा था जिस टाइम इंडिपेंडेंस का टाइम चल रहा था, उस टाइम के सारे लोगों ने, चाहे वो लड़े या नहीं लड़े लड़ाई में, तब भी उन्होंने कितना सफ़र किया, कितना उन्होंने स्ट्रगल किया। और तो और इनके जो काम होते हैं ये बताते हैं कि जो Modern Indian Poetry है वो मॉडर्न इंडियन पोएट्स ट्राई करते हैं कि वो अपनी पोएट्री में एक कल्चरल अमालगमेशन दे दें, एक cultural point of view, cultural turn दे दें। अब जब भी कल्चरल टर्न आएगा तो उस कल्चर के या उससे रिलेटेड लोग उसको पढ़ना पसंद करेंगे, अलग-अलग ट्रेडिशंस और बिलीफ्स की बात होगी तो लोग उसमें अपना इंटरेस्ट लेंगे, वो जानना चाहेंगे कि उसमें और क्या है, ये ऐसा किस कंटेक्स्ट से लिखा गया है। हिस्ट्री हमेशा ही एक क्रिटिकल लेंस होता है जो हमारे कंटेम्प्रेरी इश्यूज को टैकल करता है। क्या हमारे आज के इश्यूज हैं जो हम सफ़र कर रहे हैं, जो लोग सफ़र कर रहे हैं, कैसा लोग सोचते हैं। तो क्या करते हैं ये सोसाइटी के चेंजेस को, जो मॉडर्न चीज़ें हैं और जो हिस्टोरिकल पास्ट रहा है उसको जक्स्टापोज कर देते हैं, साथ में बात करते हैं। जब हम न्यू यानी मॉडर्न और ट्रेडिशनल की साथ में बात करें तो एक तरीके का कंपैरिजन ड्रॉ हो जाता है Modern Indian Poetry में कि आज का हमारा जो ट्रेडिशंस हैं वो कैसे हैं और वही ट्रेडिशंस पहले के टाइम पे, पहले की एरा में कैसे थे। ये कहते हैं कि एक हिस्टोरिकल बैकड्रॉप होना चाहिए हमारा। एक हिस्टोरिकल बैकड्रॉप का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, एक हमारे पोएट्स का एक तरीके का रिफ्लेक्टिव मिरर बन जाता है जब वो हिस्ट्री के बारे में लिखते हैं। हमें पहली बात तो पास्ट के बारे में पता चलता है, दूसरी बात सिर्फ एक पास्ट के बारे में पता नहीं चल रहा है, हमें हमारे पोएट्स के बारे में पता चल रहा है कि मॉडर्न इंडियन पोएट्स कैसे हैं, उनका लिखने का तरीका कैसा है, उनके बिहेवियरल चेंजेस कैसे हैं, उनकी इंस्पिरेशन कहाँ से आ रही है, वो किस कंटेक्स्ट से लिखते हैं, उनकी इमेजिनेशन के सोर्सेस क्या हैं। तो इन सब चीज़ों को मिला के, हमारे कंटेम्प्रेरी पोएटिक एक्सप्रेशंस को मिला के बनती है Modern Indian Poetry. तो इसी के साथ हम एंड करते हैं इस वीडियो को। Do not forget to subscribe before you leave. Pin down in the comments if you have any doubts and thank you guys. All the best for exams.